हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Murari aspirant of UPSC में स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे Bihar daroga प्रारंभिक परीक्षा 2023 के लिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो अभी अब platform के बुक से जो Rukmini publication के द्वारा पब्लिश किया गया है। तो चलिए चलते हैं अपने प्रश्नों की ओर। आज का पहला प्रश्न है, सार्वजनिक पद का अधिकार कैसा अधिकार है? ऑप्शन ए शैक्षणिक अधिकार, ऑप्शन बी नागरिक अधिकार, ऑप्शन सी राजनीतिक अधिकार और ऑप्शन डी है आर्थिक अधिकार। इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नागरिक अधिकार। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसे संसद सदस्य ना होते हुए भी संसद को संबोधित करने का अधिकार प्राप्त है? ऑप्शन ए भारत का सॉलिसिटर जनरल, ऑप्शन बी भारत का अटॉर्नी जनरल, ऑप्शन सी भारत के मुख्य न्यायमूर्ति और ऑप्शन डी है ए और बी दोनों। दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भारत का अटॉर्नी जनरल। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? Option A C Rajagopalachari, option B doctor Rajendra Prasad, option C doctor Ambedkar और ऑप्शन डी है जवाहरलाल नेहरू। इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी डॉक्टर अंबेडकर। अगला प्रश्न है, हमारे राष्ट्रीय ध्वज के मध्य में स्थित धर्म चक्र का रंग कैसा है? ऑप्शन ए गहरा नीला, ऑप्शन बी सागरीय नीला, ऑप्शन सी काला और ऑप्शन डी है उजला। दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गहरा नीला। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा देने की बात की गई है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 21 ए, ऑप्शन बी अनुच्छेद 45, ऑप्शन सी अनुच्छेद 350 ए और ऑप्शन डी है अनुच्छेद 351। इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अनुच्छेद 350 ए। अगला प्रश्न है, किस राष्ट्रपति के निर्वाचन के समय दूसरे चक्र की मतगणना करी करनी पड़ी थी? Option A Giani Zail Singh, option B V V Giri, option C Neelam Sanjiva Reddy और ऑप्शन डी है के आर नारायण। इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी वी वी गिरी। अगला क्वेश्चन है, किसी राज्य विधान परिषद में सदस्यों की न्यूनतम संख्या कितनी हो सकती है? इस प्रश्न का पहला ऑप्शन है ऑप्शन ए 60, ऑप्शन बी 55, ऑप्शन सी 40 और ऑप्शन डी है 36। इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 40। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन संघ सूची के अंतर्गत नहीं आता है? Option A telephone, option B डाक, ऑप्शन सी रक्षा और ऑप्शन डी है लोक स्वास्थ्य।
इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लोक स्वास्थ्य। लोक स्वास्थ्य संघ सूची के अंतर्गत नहीं आता है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया था? क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक पढ़ना है दोस्तों। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया था? ऑप्शन ए है 1948, ऑप्शन बी 1950, ऑप्शन सी 1951 और ऑप्शन डी है उन्नीस सौ बावन। इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उन्नीस सौ बावन।
सही है करिए।
अगला क्वेश्चन है, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? पहला ऑप्शन है तीन वर्ष, दूसरा है पाँच वर्ष, तीसरा है छः वर्ष और चौथा है दो वर्ष। आशा करता हूँ इस प्रश्नों का उत्तर आप लोगों को पता है। अगर आप इस प्रश्न का उत्तर जानते हैं तो कमेंट में ज़रूर लिखें। वैसे मैं बता देता हूँ, इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी छः वर्ष। राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों का कार्यकाल छः वर्षों का होता है। अगला क्वेश्चन है, शारदा एक्ट को कितने कार्यकाल के दौरान शारदा एक्ट को किसके कार्यकाल के दौरान पारित किया गया था? Option A William Bentinck, option B Lord Irwin, option C Lord Ripon और ऑप्शन डी है चेम्सफोर्ड। दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लॉर्ड इरविन। इनके कार्यकाल के दौरान शारदा एक्ट पारित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, राजस्व प्रणाली में सुधार हेतु दीवान ए मुस्तखराज की स्थापना किसके द्वारा की गई? Option A Sher Shah Suri, option B Muhammad bin Tughlaq, option C Alauddin Khilji, option D Firoz Shah Tughlaq. इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी के कार्यकाल में राजस्व प्रणाली में सुधार हेतु दीवान ए मुस्तखराज की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य मूंगफली का सर्वाधिक उत्पादन करता है? Option A Madhya Pradesh, option B Maharashtra, option C Gujarat और ऑप्शन डी है आंध्र प्रदेश। दोस्तों मूंगफली का सर्वाधिक उत्पादन जो है गुजरात में होता है। अगला क्वेश्चन है, पील कमीशन की सिफारिश के बाद भारतीय सैनिकों तथा यूरोपीय सैनिकों की संख्या का अनुपात कितना था? ऑप्शन ए पाँच अनुपात एक, ऑप्शन बी चार अनुपात एक, ऑप्शन सी तीन अनुपात एक और ऑप्शन डी है दो अनुपात एक।
दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी दो अनुपात एक। अगला क्वेश्चन है, किसने कहा था कि कांग्रेस याचना करने वाली संस्था है? Option A Bal Gangadhar Tilak, option B Lala Lajpat Rai, option C Bipin Chandra Pal और ऑप्शन डी है लॉर्ड कर्जन। इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा बिपिन चंद्र पाल। इन्होंने कहा था कि कांग्रेस जो है याचना करने वाली संस्था है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रकाशित पुस्तक अनफिनिश्ड अ मेमोरी किस अभिनेता या अभिनेत्री की कृति है? Option A Karan Johar, option B Priyanka Chopra, option C Paresh Rawal और ऑप्शन डी है कंगना रनौत। इसको ध्यानपूर्वक पढ़िएगा। इसमें दिया यूनी अनफिनिश्ड अ मेमोरीज थी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस अम्ल का प्रयोग पेट्रोलियम के शुद्धिकरण में किया जाता है? दोस्तों इसका पहला ऑप्शन है सल्फ्यूरिक अम्ल, दूसरा है नाइट्रिक अम्ल, तीसरा है कार्बनिक अम्ल और चौथा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सल्फ्यूरिक अम्ल। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का निम्न में से कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहा जाता है? ऑप्शन ए संविधान की प्रस्तावना, ऑप्शन बी राज्य के नीति निर्देशक तत्व, ऑप्शन सी मूल अधिकार और ऑप्शन डी है उपर्युक्त में से कोई नहीं। इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए संविधान की प्रस्तावना, जिसको भारतीय संविधान की आत्मा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, फारस की खाड़ी एवं ओमान की खाड़ी को जोड़ती है? ऑप्शन ए मैगलन जल संधि, ऑप्शन बी बेरिंग जल संधि, ऑप्शन सी मलक्का जल संधि और ऑप्शन डी है हारमुज जल संधि। इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हारमुज जल संधि, जो फारस की खाड़ी एवं ओमान की खाड़ी को जोड़ने का काम करती है, जोड़ती है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसे जापान का पिट्सबर्ग कहा जाता है? जापान का Pittsburgh. Option A Nagoya, option B Osaka, option C Kyoto और ऑप्शन डी है यावाटा। इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यावाटा। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन के घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। Thank you.